ज़्यादातर लोग कछुए के शेप की अंगूठी पहनते हैं। इसको पहनने से धन का मार्ग खुलता है। साथ ही वास्तुशास्त्र में भी इसको शुभ बताया गया है। कछुए के फायदे शास्त्रों में भी बताए गए हैं, लेकिन बहुत से लोग बिना जानकारी के कछुए की अंगूठी को धारण कर लेते हैं, जिससे यह अपना शुभ प्रभाव नहीं दे पाती। हम आपके लिए अंगूठे से जुड़े फायदे, नियम और सभी जानकारी लेकर आए हैं। इन नियमों के पालन करने से जीवन में कई तरह के सुखद बदलाव देखने को मिलते हैं। आइए जानते हैं कछुए की अंगूठी से संबंधित सभी जानकारियों के बारे में। शास्त्रों के अनुसार कछुए को भगवान विष्णु का कच्छप अवतार स्वरूप माना जाता है। समुद्र मंथन के अनुसार भगवान विष्णु ने यह अवतार लिया था और इस मंथन से ही देवी लक्ष्मी समुद्र से बाहर आई थी। कछुए जल में रहने वाला जीव है और इसका सीधा संबंध माता लक्ष्मी से है, क्योंकि माता की उत्पत्ति भी जल से ही हुई थी। मान्यता है कि इसको पहनने से जीवन में कई सुखद बदलाव आते हैं। कछुए की अंगूठी पहनने से पहले इसे कच्चे दूध में डुबोएं, फिर गंगा जल से उसका साफ करके माता लक्ष्मी के सामने रख दें। फिर गाय के घी का दीपक जलाकर लक्ष्मी स्त्रोत का पाठ करने के बाद अंगूठी को धारण करना चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहेगा। कछुए की अंगूठी को पहनते समय ध्यान रखें कि उसका चेहरा आपकी तरफ होना चाहिए, इससे धन आपकी तरफ आकर्षित होता है। अगर बाहर की तरफ मुख होगा तो धन आने की बजाय चला जाएगा। वहीं अंगूठी को सीधे हाथ के बीच वाली उंगली यानी मध्यम उंगली में या फिर अंगूठे के पास वाली यानी तर्जनी उंगली में ही पहने। इन्हीं दो उंगलियों में अंगूठी को पहनना आपको लाभ देगा। अंगूठी को हमेशा शुक्रवार के दिन ही पहनना चाहिए। ज़्यादातर लोग बिना जानकारी के किसी भी दिन अंगूठी को धारण कर लेते हैं। साथ ही अंगूठी चांदी या फिर सिल्वर मेटल की होनी चाहिए। इसका सीधा प्रभाव आपके मस्तिष्क और मन पर भी पड़ेगा। कछुए की अंगूठी को पहनने के बाद उसे घुमाना नहीं चाहिए, क्योंकि अंगूठी को घुमाने से कछुए के मुख की दिशा बदल जाती है, जो धन में रुकावट ला सकती है। बहुत से लोगों में आदत होती है कि अगर हाथ में अंगूठी है तो उसे घुमाते रहते हैं। कछुए की अंगूठी को घुमाने से वह फ़ायदा नहीं देगी। ऐसा करने से धन का मार्ग रुक जाता है। अगर आपको किसी कार्य की वजह से, जैसे नहाने के दौरान काम करते समय या फिर आटा गूंदने समय अंगूठी को उतारना पड़े तो उतारकर पूजा घर में रख दें। फिर उसको माता लक्ष्मी के चरणों से छुआकर अंगूठी को धारण कर लें। ऐसा करने से अंगूठी पर कोई भी नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।